आद में शेयर करने जारी चना दाल लौकी की रेसिपी ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है और भूदी है इसे नगदावा भी कहा जाता है बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले लिए एक कप दाल चना दाल यहाँ पर ले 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 ला है आप अपने इसाब से इसे बढ़ा के दोगे इसे भी इसमें डाले ना है नमक डाल देना है इसके बाद यहाँ पर मैं डालूंगी हलदी पार ठाबर बेदाना अब इसके बाद मैं यहाँ पर डालूंगी दो तेज पत्ता यानि की बेई लीव्स इसे बॉil करने मैट करने से इसका फ्लेवर लौके और दाल के साथ ही आ जाता है इसे अच्छे से मिक्स कर देना है इस सारे मसालू को और इसे बॉil करने के लिए मैं यहाँ पर हाफ कप पा तो एक से जेट का पानी डाल सकते हैं यहां पर जिस पानी मैं चला दाल को सोक किया तह वही पानी मिस्ट में डाल दूंगी तो उसके निट्रेशन जो पानी में आ जाते है वह इसमें आ जाएंगी उसे वेस भी नहीं करना और इसे फ्लेवर और भी अच्छा आता है तो हाद मैंने और 2 देबल स्पून्द अलिवे निटालोंऑ कोई यूस कर सकते हैं यहां मैंने तेट ल हे संब्लिया है मैं दो परसंट के लिए थी है अगर अगर आप सिंगल परसंट के लिए बना रहे तो 1 टेबल स्पून की दाले और इसे थोड़ा की कอนटिटी को आप बट तब प्याच को घुना बहुत ही जरूरी है यसका बहुत ही इंपॉर्टन थे टीस्टी बनेगी दालोकी की सब्सक्कें करने कि मुझे बताने कि तड़के के लिए और वन टेबल स्पून यहाँ पर रेड चिली पाउडर मैंने डाल दिया है इससे कलर अच्छा आएगा यहाँ पर मैंने कश्मीरी लालमिज का यूज किया है यह थोड़ा सा ओल में भून लेना है यह रेसिपी काफी जादा हाइं प्रोटीन है और साथी सा यहाँ पर मैंने लालमिज को भूल लिया है अब इसे थोड़ा में निकाल लूँगी बाद मैट करने के लिए तड़के में वापस से हमें कोई तड़का बनानी की जरुरत नहीं होगी इसमें में थोड़ा निकाल ले लिए और थोड़ा पैन में रहने देना है इसे बाद म में अब लेकिते हैं तैब से बाद माज़ा है डालने के लिए इसे में यहाँ तक बंसा दो में ने जाए भुने साथ करिशे और यह सीशह अफे द्दोना यह में भूना मीतानी को ते आप लिएحसानी Clay में अच्छे सबस्ट का साप्ज पैस अब में आपर दो टमाटर की प्योरी को आड़ कर रही हूं इसमें और यह प्योरी को भी इसके साथ अच्छे से मिक कर लेना है तो से तीन मिट तक इसी तरह चलाचे आपको पकाना है ताकि ग्रेवी जले मीना और अच्छे से भुन जाए चना दाल की रेस्पी को बनाने में मसालो को बना पहुत ही जरूरी उससे ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आएगा एक से दो मिनेट बुनने के बाद अब इसमें तीखा पन के लिए मैं कुछ हरी मिच एड़ करूंगी तीन से चार हरी मिच में मैं आपके एड़ करूंगी आ मैं इसे अच्छी से एक से मिक्स कर लेना है मिसालो के साथ अब यहां पर में कुछ मसाला एक करूंगी ताकि तुमाटर के साथ मसाले भी अच्छी से मुझा है हाफ टीबल स्पून हल्दी पार यहानी कि तबीक प्रावडर यहां पर दाल दिया है और इसके बाद मैं दो त नमक एड़ किया है फिर यहां पर अगर थोड़ा खटापन आप लाना चाहते है ग्रेवी में खटापन बहुत ही अच्छा लगता है इस ग्रेवी में तो इसके लिए वन टेबल स्पून आमचुर पार्डर यानि कि डाय मैंगो पार्डर यहां पर डाल देना है यह ऑप्शन आप और जो ग्रेवी उसका कलर भी आपको थोड़ा डाक लगेगा देखने में बस इसके बाद जो मैंने दाल बॉइल की थी तीन से चार विसल तक देख सकते हैं दाल भी बॉइल हो चुकी दाल लोकी यहां पर अच्छे से बॉइल हो चुके बस इसी स्टेट तक इसको अब इसे अचा से एक अचा मिक्स दे दे ना है, मैं एक सी 2 मिट तक इसे चला लोंगी मैं अच्छे से आँ अब इसी कवर कर देना एं और 4-5 मिट तक इसे पकने देना है, चाल से 5 मिट 100 मिट हो चुके हैं इसे बहूट ही अची हूश्बू आ रही है इं कियां पर आप क्य निकाल लिया है और जो तड़का मैंने पहले निकाला था वो इसमें मैं डाल दूँगी इस तरह से आप चना दाल लेंकि नगडावा की रेस्पी बना सकते हैं बहुत ही हल्दी वे में और यह खाने में भी बहुत ही हमीजन लगती हैंक्यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो झाल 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 झाल